हाई प्रेंट्स मैं हूँ अन्रादा आज मैं पनीर मख्यानी की सबजी बना रही हूँ जो बहुत ही डेस्टी बनके तयार होगी वीडियो सुरू करने से पहले आपनों को से रुक्वेस्ट मेरे वीडियो को लाइक और सब्स्राइब जरू किजिएगा और कमेंट करके जरू प्रेंट को बता यहाई कार्या कैसी लग्ति है रि Hamburg लुक्त यहाज लगता है दो चलिए बनाते इसे आज पहन में डालनेंगे एकचमज घी जब अच्चे से मेल्ट हो जाए तहां गैस को करेंगे लोग लोग इसंप्साधार डाल देंगे माखाने माखाने डालने बापिस उसी पैन में डाल देंगे थोड़ा सा तेल, एक चम मस्तक फिर इसमें डालेंगे लॉंग, काली मिर्च, इलाइची, दालचीनी यहाँ पर भी गैस को करेंगे मीडियम और ये खड़े मसाली इसमें डाल दें इसके बाद हम डालेंगे थोड़ा सा जीरा तकवा केक चम मस्तक इन सब मसालों को थोड़ा सा बुण जाने दे फिर इसी के साथ डालेंगे हम दो बड़े प्याज कटे हुए थोड़ा सा जिंजर जिंजर डालने के बाद इसमें डाल देंगे हम गालिक इसको चला देंगे पराबर थोड़ा सा बुण जाएए प्याज फिर हम इसमें टामाटर डालेंगे प्याज थोड़ा सा पक चुका है अब इसमें हम टामाटर डाल देंगे तो से तीन टमाटर हैं टमाटर डालने के बाद इसमें डाल देंगे एक आजू थोड़े से आठ से दस गैस को करेंगे मीडियम और इसको मिक्स कर देंगे प्याज और मसालों के साथ अच्छे से मिक्स हो जाने के बाद इसमें हम थोड़ा सा आपका टुरी तक पानी डाल दें चला देंगे इसको फिर पापिस अब इसको ढग देंगे हम कम से कम 8-10 मिट के लिए लो फ्लेम पर 8-10 मिट हो जाने के बाद इसको चला दें और प्रेट में निकाल लें फिर ठंडा होने के बाद एकसर की जार में डाल के पीस लें इसको पूरी तरीके ठंड़ा हो जाने के बाद ही इसको डालें, यहाँ पर ठंड़ा होने के लिए रख दें, थोड़े दिर के लिए, ठंड़ा हो जाने के बाद मिकसी के जार में इसको डालें, थोड़ा-थोड़ा करके इसको आराम से मिकसी के जार में डालें, इसके बार डालनें हम इसमें थोड़ा सा पानी लगवग हाप कटोड़ी तक पानी डालके इसको कवर कर दें और एकदम महीं पेश्ट को पीस लें तो चलिए अब इसकी सब्जी बनाने के लिए इसमें डाल दें लगवग एक चमस्तक तेल जब अच्छे से गरम हो जाए तो गैस को करें लो और पानी तो मैंने पीस के रखा था पेश्ट उसको डाल देंगे इसमें चमस्तक रैट चली पॉडर और साथ में डाल देंगे हम तर्मरिक पॉडर तोड़ा सा कॉरिंडर पॉडर साल्ट और इस पेश्ट को मीडियम फ्लैम पर चलाते हुए छैसे 7 मिनिट तक चलाते हुए प सब्जियों को पहले ही बॉयल कर लिया था इसलिए यहाँ पर बस थोड़ी देर पकाना है इसको साला पक के तयार है इसमें हम डालने के क्रीम लगबग दो चमज तक इसको मिक्स कर दें जब क्रीम अच्छे से मिक्स हो जाए इसमें तब हम इसमें डालेंगे कस्तूरी मैथी चलाते रहें बरावर इसको सब्ची बहुती जल्दी बनके तयार होती है और बहुती टैस्टी बनती है कस्तूरी मैथी को डाल दें यह और इसी के साथ डाल दें यह भुने हुए मखाने और काजू सबको डालके ग्रेवी के साथ मिक्स कर दें देχिए फ्रिंट्ज कितना अच्छा लग रहा है यह, खाने में तो उतने ही टैश्टी लगेगा, यह देखने में लग रहा है, इसको आप पूड़ी, पराथा, चपाती, किसी के साथ भी खा सकते हैं, हाप कलस तक पानी मिला दें इसमें, पानी को अच्छे से मिक्स कर दें, गैस को मीडियूम ही रखें पूरी प्रोसेस में, ग्रेवी के साथ मिक्स हो जाने के बाद, इसमें हम मिला देंगे पनीर, पनीर को मी मिला दें इसमें, मिक्स करने के बाद इसको लोग फ्लेम पर पका लेंगे थोड़े देर के लिए, और पनीर बनके तयार है, गर्मा गर्प, रोटी या पराठा के सा और बताएं कैसी लगी रेसिपी पसंद आए तो ज्यादर से ज्यादर लोगों को सेयर करें और साथ में सब्सक्राइब करें थैंक यू